Hello friends, welcome to our own channel Dailystock. तो आज हम आपको Hindusthan National Glass पे Share Analysis बताने वाले हैं और साथ ही में आपको ये भी बताएंगे कि आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में हिट the bell icon. सबसे पहले हम आपको कंपनी के बारे में बताएंगे कि कंपनी काम क्या करती है, उसके कॉम्पिटिटर्स कौन-कौन है, शेयर प्राइस चार्ट बताएंगे, then share holding pattern बताएंगे कि प्रमोटर्स के पास कितना स्टेक है एंड रिटेलर्स के पास कितना स्टेक है, एंड क्वार्टरली रिजल्ट का एनालिसिस करेंगे कि क्वार्टरली वाइज कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है और ईयरली वाइज कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है। तो ये सारी चीज़ें हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। Hindusthan National Glass and Industries Limited ये 1946 में इनकॉर्पोरेट हुई थी और ये मैन्युफैक्चर करती है कंटेनर ग्लास। मतलब बहुत सारे कंटेनर्स होते हैं जिसमें आप सामान रख सकते हो, वो ग्लास के बने हुए होते हैं, तो वो चीज़ें Hindusthan National Glass, अ, मैन्युफैक्चर करती है। अगर आप इसका मार्केट कैप देखेंगे तो 160 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। तो ये एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसका आप स्टॉक प्राइस टू अर्निंग देखेंगे तो नहीं है, ये एक स्मॉल कैप कंपनी है। स्टॉक प्राइस टू अर्निंग नहीं दिया हुआ है क्योंकि ये कंपनी लॉस में है। अगर आप देखेंगे R O C, R O E तो दिया हुआ ही नहीं है और आर ओ सी नेगेटिव में दिया हुआ है minus three point eighty four. It means मतलब अगर कंपनी यहाँ पर ये बेसिकली प्रॉफिट पे डिपेंड करता है, अगर कंपनी प्रॉफिट ही नहीं कर रही है तो रिटर्न्स कैसे देगी, तो उस वजह से यहाँ पर जो रिटर्न्स है वो नेगेटिव दिए हुए हैं। प्लेज परसेंटेज यहाँ पर देखेंगे तो 96.5%, मतलब कि प्रमोटर के पास जितना भी स्टेक है उसमें से इन्होंने 96.5% प्लेज पे रखा हुआ है, तो ये भी एक तरह से नेगेटिव बात ही है। डेट कंपनी के पास देखेंगे तो 2229 करोड़ का डेट है। कंपनी के पास डेट बहुत मतलब बहुत ज़्यादा है, सिर्फ 160 करोड़ की कंपनी और डेट है कंपनी के पास इतना ज़्यादा। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो यहाँ पर नेगेटिव में दिया हुआ है, इंटरेस्ट पे करने की कैपेबिलिटी कंपनी की अच्छी नहीं है। तो यहाँ पर फंडामेंटल्स अगर हम देखें कंपनी के तो अच्छे नहीं है क्योंकि लॉस में कंपनी है, प्रमोटर्स ने अपने स्टेक को प्लेज पे रखा हुआ है, डेट कंपनी के पास बहुत ज़्यादा है, इंटरेस्ट पे करने की कैपेबिलिटी नहीं है क्योंकि लॉस कंपनी को इतना कहाँ से कंपनी पे करेगी। फाइनेंशियल ट्रेंड देखेंगे तो 2018 में 1970 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू था। तो आप समझ सकते हो कंपनी इतनी छोटी है लेकिन कंपनी का रेवेन्यू कितना है, 1970 करोड़ का रेवेन्यू। 2019 में 2510 करोड़ का, मतलब 2510।
करोड़ का रेवेन्यू है कंपनी का। 2020 में 2320 करोड़ का रेवेन्यू एंड 2021 में 1910 करोड़ का रेवेन्यू। तो कंपनी का रेवेन्यू यहाँ पर अच्छा खासा है, बहुत ही अच्छा खासा है, लेकिन उसी के सामने कंपनी के एक्सपेंस भी इतने ज़्यादा है और दूसरी चीज़ें इतना ज़्यादा है कि कंपनी प्रॉफिट नहीं कर पा रही है। सिर्फ कंपनी जब जब कंपनी आई थी लाइक मार्केट में आई थी, तब मतलब मार्केट में नहीं बट नॉर्मली बहुत पहले कंपनी को प्रॉफिट हुआ था 90 करोड़ का। उसके बाद से हर साल कंपनी सिर्फ लॉस ही कर रही है। अगर आप देखेंगे तो 2018 में 290 करोड़ का लॉस है, 2019 में 170 करोड़ का लॉस है, 2020 में 100 करोड़ का लॉस है एंड 2021 में 300 करोड़ का लॉस है। तो यहाँ पर लॉस के नंबर्स बढ़ते हैं, डिक्रीज होते हैं, लेकिन यहाँ पर कंपनी प्रॉफिट में नहीं आ पा रही है। लेकिन कंपनी का जो रेवेन्यू है वो बहुत ज़्यादा है, बट वो भी यहाँ पर डिक्रीज़ होता हुआ नज़र आ रहा है। अब हम क्वार्टरली वाइज भी देखते हैं 2021 में तो चलो पेंडेमिक इशू था तो उस वजह से हो सकता है, हम मान सकते हैं कि उस वजह से यहाँ पर डिक्रीज हुआ। लेकिन अब हम देखें तो जून 2021 में 425 करोड़ का रेवेन्यू किया है, सितंबर में 494 करोड़ का रेवेन्यू एंड दिसंबर में 585 करोड़ का रेवेन्यू। जबकि पिछले जून 2019 में हम 20 को काउंट नहीं कर रहे क्योंकि पैंडमिक इश्यूज थे। जून 2019 में 617 करोड़ का रेवेन्यू था, तो यहाँ पर अभी भी कंपनी कम रेवेन्यू कर रही है। सितंबर में 566 करोड़ का अभी भी कम कर रही है एंड दिसंबर में 566 का, तो दिसंबर में यहाँ पर थोड़ा सा रेवेन्यू इंक्रीज हुआ है। लेकिन अगर हम देखेंगे कंपनी का एक्सपेंस, तो यहाँ पर कंपनी ने 11 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट, 9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट और उसी के साथ कंपनी के अदर इनकम भी है। लेकिन कंपनी का आप देखिए डेप्रीसिएशन कितना है, तो ओवरऑल कंपनी यहाँ पर लॉस में आ ही जाती है और टैक्स तो कंपनी पे कर ही नहीं पा रही क्योंकि प्रॉफिट तो है ही नहीं, टैक्स कहाँ से पे करेगी कंपनी, ठीक है। तो यहाँ पर कंपनी का डेप्रीसिएशन बहुत है, मतलब जो चीज़ें हैं, जो असेट है उनके पास, उस पर डेप्रीसिएशन काफ़ी ज़्यादा लग रहा है कि थोड़ा बहुत कंपनी प्रॉफिट करती भी है तो उसमें डेप्रीसिएशन लग जाता है, इंटरेस्ट लग जाता है, तो ओवरऑल कंपनी बहुत ज़्यादा लॉस में आ जाती है। तो अगर आप देखेंगे जून 2021 में 68 करोड़ का, देन 58 करोड़ का और 102 करोड़ का, तो ओवरऑल देखेंगे 200 करोड़ तो कंपनी ने ऐसे ही नेगेटिव में, मतलब 200 करोड़ के लॉस में तो हाल फिलहाल आ चुकी है और उससे भी ज़्यादा, ये तो मैंने ओवरऑल मतलब ऐसे ही लिया है ऊपर ऊपर से, बाकी 220 करोड़ से ऊपर तो कंपनी का लॉस है ही, वो भी तीन क्वार्टर का मिला के, चौथा क्वार्टर तो बाकी।
यही दिक्कत है, इस, इसी दिक्कत की वजह से कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो इतना कम है, क्योंकि हाल फिलहाल कंपनी का रेवेन्यू भी इतना नहीं बढ़ रहा है। मतलब जितना पहले बढ़ता था 2000 करोड़ 2500 करोड़, उतना ही कंपनी कर रही है और कंपनी ऊपर से लॉस में ही है, मतलब प्रॉफिट में नहीं आ पा रही है उसके एक्सपेंस की वजह से, उसके असेट पे डेप्रिसिएशन की वजह से और इतना डेट ले रखा है उसके इंटरेस्ट की वजह से। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे 70.73, 70.73, बट उसमें से 99% तो कंपनी ने यहाँ पर प्लेज पे रखा है, 99 या 95% जो मैंने स्टार्ट में बता दिया, इतना तो प्रमोटर्स ने प्लेज पे रखा हुआ है। क्यों रखते हैं? क्योंकि उनको बाहर से डेट मिलना बंद हो जाता है, तो उनको कोई ऑप्शन नहीं होता, उनको अपने स्टेक को प्लेज पे रखना पड़ता है। फॉरेन इन्वेस्टर्स यहाँ पर 7.09% इन 2019 वो अभी ज़ीरो हो चुके हैं, पूरा निकल गए हैं, मतलब पूरा उन्होंने अपने स्टेक को निकाल दिया है क्योंकि उन्हें वर्थ ही नहीं लग रहा है इस कंपनी में रहने का। देन पब्लिक है 22.18 से 29.27, क्योंकि एट the end retailers ही होते हैं। जब ये सारी कंपनी से बड़े दिग्गज इन्वेस्टर्स निकल जाते हैं तो छोटे इन्वेस्टर्स हैं जो फंसते हैं ऐसी कंपनी में और ऐसे शेयर को लेते हैं, मतलब पेनी स्टॉक समझ के वो लेते रहते हैं और अपने पैसे को ब्लॉक करते रहते हैं। अब हम देखेंगे अगर ग्लास एंड ग्लास प्रोडक्ट्स में, तो यहाँ पर आज से ही इंडिया ग्लास है, बोरोसिल रिन्यूएबल है, ला ओपाला आरजी है, बोरोसिल है, देन सेंट गोब है, देन सेजल ग्लास है, एम्पायर इंडस्ट्री और हिंद नेशनल, hindusthan national glass है। अगर देखेंगे तो सबसे छोटी कंपनी यही है जो सेवन, और प्राइस में भी देखेंगे तो सबसे छोटी यही है 17.90 रुपीज़। बट सेल्स अगर आप देखेंगे तो आप देखिए सेल्स इस कंपनी का, मतलब सेकंड से लेके 7 नंबर की जितनी बड़ी-बड़ी कंपनीज है उनको भी ये हटा दे और उससे भी ज़्यादा सेल्स ये कंपनी कर रही है। आप देख सकते हो 168 करोड़, 108 करोड़, <clears throat> I am sorry, तो ये कंपनी उतना सेल्स कर रही है, उनसे भी ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा सेल्स कर रही है, उनका डबल ट्रिपल। लेकिन कंपनी के कुछ तो दिक्कत है इस कंपनी में, लाइक एक्सपेंस वगैरह के, कि नहीं मैनेज कर पा रही है और इतना ज़्यादा लॉस हो रहा है। बाकी अगर आप देखिए कि ये कंपनी अगर प्रॉफिट में आ जाती है तो ये कंपनी कहाँ से कहाँ पहुँच सकती है, क्योंकि रेवेन्यू इतना ज़्यादा कर रही है, बाकी जो इससे बड़ी कंपनीज है वो भी उतना नहीं कर पा रही है, बट स्टिल यहाँ पर मेन यही दिक्कत है। 5 ईयर हाई है 191, बट 17.75 का आज का प्राइस है। आज ये अपर सर्किट 4.72% और यही है पिछले हफ्ते, एक हफ्ते से ये अपर सर्किट ही मार रहा है और पिछले महीने मतलब एक महीना भी अगर आप देखें तो अपर सर्किट मतलब लोअर सर्किट मार रहा था पहले, फिर ये अपर सर्किट मारने लग गया, मतलब अभी अपर सर्किट मार रहा है। तो यही है, अगर आपको ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से इसमें एंटर करना है तो आप कर सकते हो, बाकी टोटली आपको अवॉइड करना चाहिए। बाकी आप ये शेयर को रडार पे रख सकते हो कि कभी कंपनी प्रॉफिट में आने लग जाए, डेट वगैरह क्लियर ऑफ हो जाए तो आप इस शेयर में निवेश कर सकते हो, क्योंकि ये काफ़ी बढ़िया कंपनी है, मतलब सेल्स काफ़ी बढ़िया है, उसलिए आप निवेश कर सकते हो। तो रडार पर रख सकते हो, बट अभी निवेश नहीं करिएगा। I hope आपको Hindusthan National Glass समझ में आ गया होगा, इसका Share Analysis समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like and share and subscribe our channel. Thank you.